हेलो मित्रों, जय माता दी। दोस्तों, आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जनवरी 2024 के महीने में ये तीन घटनाएं आप लोगों के जीवन और ज़िंदगी की रूपरेखा को बदलने वाली हैं। जी हाँ मित्रों, जनवरी 2024 के महीने में तीन ऐसी घटना आपके जीवन में होने वाली हैं जिसको जानना आपके लिए काफ़ी आवश्यक है। ज्योतिष शास्त्र की माने तो ऐसी तीन घटनाएं होंगी जिनसे कि आप लोगों के जीवन में जितने भी सुख समृद्धि को आप पाना चाहते हैं उन सभी को प्राप्त करके उन सभी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं जो आप लोगों के जीवन में चल रही हैं। आपको बताएंगे ये तीन घटनाओं के बारे में कि कौन सी ऐसी तीन घटनाएं हैं जिसको सिर्फ और सिर्फ आपको ही अकेले में देखना, सुनना और समझना चाहिए। मित्रों, जनवरी 2024 का यह पहला महीना है और यह आप लोगों के जीवन की जितनी भी समस्याएं हैं उन सभी समस्याओं से आप सबों को छुटकारा मिलेगा। अगर आप अकेले हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें, अन्यथा आप इस वीडियो को यहीं पे स्किप कर सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में बताई जाने वाली जानकारी आपके जीवन से जुड़े उन तमाम रहस्यों के बारे में है जिसको सिर्फ और सिर्फ आपको ही जानना, सुनना और समझना चाहिए। तो मित्रों, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। चलिए आपको बताते हैं सारी जानकारी। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, जनवरी के शुरुआत में आपको आर्थिक लाभ मिलेंगे और घर परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेगा। आप अपने निवास स्थान को बदलने का विचार बना सकते हैं। आपके मन में ऐसे विचार आएंगे जिनसे कि आप अपने निवास स्थान को बदल सकते हैं। परिवार के लोगों या मित्रों के साथ निवेश कर सकते हैं। आपकी मनचाही इच्छा पूरी होने के योग बन रहे हैं। आप कोई ज़मीन या मकान खरीदने का विचार बना सकते हैं। धन संबंधी मामलों में आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलने वाला है। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि आप लोगों के जीवन में जो परेशानियां, जो कष्ट चल रहा है वह कहीं ना कहीं आप लोगों को परेशान कर रहा है। आप जिन पर भरोसा करते हैं वही आपको सबसे ज़्यादा धोखा देते हैं। आप लोग जिस पर यकीन करते हैं, जिस पर जानो जी आप लगा देते हैं, जिस पर आप सबसे ज़्यादा प्रेम करते हैं, वही आप लोगों के साथ दगा करता है, वही आप लोगों के साथ आपको परेशानी का कारण बनाता है। मित्रों, ऐसे में जनवरी के महीने में आप लोगों के जीवन में बहुत बड़ी खुशखबरी आपको मिलेगी और जो आप लोगों के साथ दगा कर रहे हैं उन लोगों को सज़ा मिलने वाली है। आप हमें बताइएगा कि आप जिस पर ज़्यादा यकीन करते हैं वह आपको धोखा देता है या नहीं, वह आपको दुख देता है या नहीं, ज़रूर बताइएगा। आपके जो करीबी हैं वही लोग आपके जीवन में अधिक कष्ट पहुंचाते हैं। दोस्तों, ऐसा भी देखा गया है कि कई बार आपसे कई लोग तमीज़ से बात नहीं करते हैं, आपको इज्जत तक नहीं देते हैं। जो लोग आपको मान सम्मान नहीं देते हैं, आपको ऐसे लोगों से दूरी बनाकर रखनी होगी, उन लोगों के साथ रिश्तों को तोड़ना होगा और ऐसे में आप लोगों के जीवन की परेशानियां खुद ब खुद दूर हो जाएंगी। मित्रों, आप लोगों की मनचाही इच्छा पूरी होने के योग बन रहे हैं। कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि क्या मैं गलत बोल रहा हूं। आप कोई ज़मीन या मकान खरीदने का इस महीने विचार कर सकते हैं। धन संबंधी मामलों में आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलने वाला है। सभी परिवर्तन आपके अनुकूल रहेंगे, आपके लिए नई खुशियों को लाएंगे। आपको आर्थिक लाभ के नए-नए अवसर भी प्राप्त होंगे। निजी जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान होने वाला है। आप परिवार के सदस्यों के साथ हंसी खुशी से समय व्यतीत करेंगे। आपका व्यवहार अच्छा रहेगा, जिससे आपको लाभ मिलेंगे और जीवन में सभी प्रकार के दुखों का नाश होगा। इसके साथ साथ आपकी वित्तीय स्थितियां भी काफ़ी अच्छी रहने वाली हैं। संतान की ओर से आपको शुभ समाचार मिलने की संभावना है। आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने गुस्से वाली प्रवृत्ति को शांत बनाए रखें, क्योंकि गुस्से में आप काफ़ी हद तक बहुत कुछ ऐसा कर जाते हैं जिसके बाद आपको पछताना पड़ता है। आपको बताना चाहेंगे कि जनवरी के महीने में आपको खूब सारी खुशियां और ज़्यादा से ज़्यादा संपत्ति मिल सकती हैं। आप अपने संपत्ति में, व्यापार में तथा कार्यक्षेत्र में बढ़ोतरी कर सकते हैं। बिजनेस में आपकी वृद्धि होगी और रुके हुए धन भी आपके ज़रूर मिलेंगे। आपको अब खुशियां मिलने वाली हैं। आय के मजबूत साधन भी मिलने वाले हैं, क्योंकि राहु और केतु महाराज आप लोगों के जीवन में धन की वर्षा करने वाले हैं। और इसी के साथ भगवान शनिदेव भी आप लोगों के जीवन में धन की कमी को दूर करने वाले हैं। माता लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश करने वाली हैं। जिनके पास धन की कमी है उन्हें काफ़ी अच्छे धन की सौगात मिल सकती है तथा आपके जीवन में जिस भी प्रकार की समस्याएं, चाहे आप आर्थिक स्थितियों से गुजर रहे हों या फिर किसी ऐसी परिस्थितियों से रह रहे हैं जिनसे निकलना थोड़ा मुश्किल है, उन सभी से आप लोगों को छुटकारा मिलेगा। कुबेर देव की कृपा से आपको खूब पैसा, सच्चा प्यार मिलेगा। आप अपने सभी कार्य समय से पूरा करेंगे। मित्रों, आप लोगों को कुछ नए अनुभव भी मिलने के योग बन रहे हैं। आप अपने कार्यस्थल में दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की हासिल करते हुए नए कीर्तिमान को स्थापित करेंगे। आपकी पुरानी योजनाएं इस समय पूरी होती हुई दिखाई दे रही हैं।
मित्रों, तरक्की के कई नए रास्ते खुलने वाले हैं और आपको बताना चाहेंगे कि आगे जो जानकारियां मैं बताने जा रहा हूं उसे सिर्फ और सिर्फ एकांत में अकेले होकर और अपने दिमाग को स्थिर करके सुनिए, समझिए और बताई गई जानकारी को अपने अंदर इम्प्लीमेंट करने की अवश्य कोशिश करें तथा इसे दूसरों के साथ बिल्कुल भी साझा न करें। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आप किसी काम से जीवन साथी की सलाह ले सकते हैं। आप अपने गुप्त रूप से गुप्त रूप से रखे हुए वेतन को इस समय प्रकट कर सकते हैं, धन को प्रकट कर सकते हैं। आपको बताना चाहेंगे कि भगवान कुबेर देव की सबसे ज़्यादा आप लोगों के ऊपर कृपा बनी रहेगी और ऐसे में जो भी आप लोगों के जीवन में कष्ट है पैसों से जुड़ी वो दूर होंगी, जिनसे कि आपके जीवन में सीधे सीधे आप अपने जीवन में कुछ नया कर सकते हैं। जो लोग लव रिलेशनशिप में थे और किसी कारण से आपका रिश्ता टूटा हुआ है तो जल्दी ही आपको अपना खोया हुआ सच्चा प्यार मिल सकता है। आपके रुके हुए कार्य सफलतापूर्वक पूरे होंगे। आर्थिक पक्ष भी पहले से काफ़ी बेहतर रहेगा। जो लोग बेरोजगार हैं उनको रोजगार से जुड़ने का अवसर मिलेगा। आर्थिक मुनाफे मिलने के योग हैं। जमीन जायदाद से संबंधित मामलों में आपको कोई बड़ी सफलता हासिल होंगे। धन कमाई की नई योजनाएं सफल होंगी। जीवन साथी की सलाह भी आपके लिए फायदेमंद साबित होंगी। बच्चों की तरक्की से आपका मन प्रसन्न रहेगा और अधूरी इच्छाओं को आसानी से पूरा कर सकते हैं। मित्रों, हर क्षेत्र में आपकी किस्मत का पूरा सहयोग मिलने ही वाला है। साथ ही साथ आपको जनवरी के महीने में जीवन की सारी अधूरी मनोकामनाएं पूरी होंगी। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। अगर आप मन लगाकर लगातार प्रयास करेंगे तो आपको सफलता अवश्य मिलेगी। आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ख्याल रखें, क्योंकि स्वास्थ्य को लेकर इस महीने कामकाज अधिक रहेंगे, जिसकी वजह से स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही बिल्कुल भी ना करें। लव लाइफ से लेकर व्यापार, नौकरी में बड़ी सफलता हासिल होंगी। भगवान शनि महाराज की कृपा आपके ऊपर सबसे अधिक रहेगी, जिसकी बदौलत आप काफ़ी अच्छे तरक्की पा सकते हैं। आपको लोगों के बीच जाने का मौका मिलेगा। शनिदेव भगवान आप लोगों पर मेहरबान हो रहे हैं और आपको इस महीने काफ़ी खुशियों की बरसात करने वाले हैं। आपको बताना चाहेंगे कि आप लोगों के जीवन की हर प्रकार की परेशानी दूर होने लगेगी। आप अपने करियर को महान ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए कई अवसर ढूंढ सकोगे। आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी होंगी। आप एक हर एक छोटा से छोटा इच्छा को सर्वोपरि कर सकोगे। सारा रुका हुआ काम आपका पूर्ण होगा। अगर आप सिंगल हैं तो आपके जीवन में प्रेम का प्रवेश होने वाला है। प्रेम में भी आपकी इच्छा बढ़ेगी। आप अपनों का और अपने छोटों का सम्मान करें, बड़ों का इज्जत करें। और यदि आप किसी परेशानी से जुड़ रहे हैं तो अगर आप किसी प्रकार की परेशानी से जुड़े हुए हैं तो उनसे भी आपको छुटकारा मिलेगा।
यदि आप किसी से सच्चा प्यार करते हैं, बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं, तो आपको अपने सच्चा प्यार पाने के लिए यह महीना आपका सहयोग करने वाला है। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि आप लोगों के जीवन में अब भगवान शनिदेव का आशीर्वाद मिल चुका है और भगवान शनिदेव जिस पर भी एक बार प्रसन्न हो जाते हैं उन लोगों के जीवन की सारी मनोकामनाएं पूर्ण कर देते हैं। उन लोगों के जीवन की सारे के सारे कष्टों को, सारी के सारी परेशानियों को दूर कर देते हैं और उन लोगों के जीवन में खुशियां ही खुशियां भर देते हैं। मित्रों, अक्सर ऐसा आप लोगों ने देखा होगा कि आप जिस पर भी ज़्यादा भरोसा करते हैं वही आप लोगों के साथ धोखा देता है। आप अपने जीवन में अक्सर ऐसा देखा होगा कि आप जिस पर कभी यकीन नहीं कर सकते थे कि वह आपके साथ धोखा दे सकता है, वह भी आपको धोखा देता दे जाता है और आप लोगों को सफलता के लिए संघर्ष करना पड़ता है। परंतु आप अब आप एक नई उम्मीद, नए फैसले पर जाने वाले हो और नया करने वाले हो। कार्यक्षेत्र से लेकर व्यापार व्यवसाय तक में आपको भारी सफलता मिलने का योग बनने वाला है। मित्रों, आप लोगों को देखें, बार बार आप लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ता है, कई कष्ट भी झेलने पड़ते हैं और बहुत सारे ऐसे जातक हैं जो हमसे लगातार सवाल करते हैं कि इतनी मेहनत करने के बाद भी हमें सफलता प्राप्त क्यों नहीं हो रही है, हमारे पास धन संपत्ति क्यों नहीं आ रही है, हमारे काम धंधे ठप पड़ गए हैं, नए काम धंधे भी शुरू करते हैं पर उनमें भी अच्छे संकेत प्राप्त नहीं हो रहे हैं, नौकरी में भी बहुत सारी समस्याएं आ रही हैं और बहुत सारे ऐसे जातक हैं जो कि उम्र हो चुकी है पर नौकरी नहीं लग रही है, बेरोजगारी से बहुत परेशान हैं, पारिवारिक माहौल भी अच्छा नहीं चल रहा है, परिवार में बहुत अधिक नकारात्मकता है, लव लाइफ भी बिल्कुल बर्बाद हो गई है। क्या इसका कारण है, इसकी परेशानी क्या है, इन सभी के बारे में आप लोगों के जीवन की सभी परेशानियां इस महीने दूर होने वाली हैं और आप लोगों के कष्टों का समाधान होने वाला है। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि आप अपने जीवन में कई बार ऐसा देखा होगा कि लोग आपको अक्सर धोखा दे जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम जानते हैं धोखा खाने के बाद आपको कैसा लगता है। उस पर भी यदि कोई अपना ही धोखा दे जाए तो उससे भी ज़्यादा बुरा लगता है, मन में एक घाव सा बन जाता है। कोई प्राय यदि हमें धोखेबाजी करे तो तभी हम सहन कर लेते हैं, लेकिन अगर कोई अपना धोखा दे जाए तो वह सहन करने के योग्य भी नहीं होता। तो दोस्तों, इसलिए अब आपको हम बताने जा रहे हैं कि कौन सी वह गलती है जो आप बार बार दोहराते हैं। तो सबसे पहली गलती है कि आप अपने घर के आसपास नकारात्मक वातावरण को बनाकर रखते हैं।
नकारात्मक वातावरण हमेशा नकारात्मक चीज़ों को ही आकर्षित करता है, इसलिए आप हमेशा ही परेशानी से घिरे रहते हैं। आप बताइएगा कमेंट में कि क्या मैं गलत कह रहा हूँ, क्या मेरी जो ये भविष्यवाणी है ये गलत है क्या? बताइएगा ज़रूर कि क्या आप लोग अभी परेशान नहीं हो, क्या आप लोगों के जीवन में एक टेंशन खत्म नहीं होती कि दूसरी आकर खड़ी हो जाती है? ऐसा नहीं होता है। आप ऐसा नहीं है कि आप पूरे भक्तिभाव के साथ भगवान की पूजा भी करते हो और आप लोगों के जीवन में कई नेगेटिव एनर्जी और एका से एक दुश्मन खड़े हो जाते हैं। आपके पड़ोसी आपसे जलते हैं, आपके अपने भी आपसे कई रिश्तेदार जलते हैं। ऐसा नहीं हो रहा है, ज़रूर होता होगा। ऐसे में अब आपको कुछ भी नहीं करना। अब आप लोगों के जीवन की जो भी परेशानियां हैं वह स्वयं भगवान शनिदेव दूर करने वाले हैं। बस सच्ची श्रद्धा के साथ भगवान शनिदेव की पूजा उपासना करें। मित्रों, साथ ही माता भद्रकाली के सच्चे भक्त पूरी भक्तिभाव के साथ, मैं तो कहूँगा कि जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं वह अगर अपनी परेशानी से निकलना चाहते हैं, जीवन में कुछ बड़ा करना चाहते हैं, तो माता भद्रकाली के भक्त पूरी भक्ति भाव के साथ माता को याद करते हुए कमेंट में जय माँ दुर्गे अवश्य लिखें और जय माँ भद्रकाली, माँ भद्रकाली मेरे कष्टों को दूर करो, माँ भद्रकाली मेरी रक्षा करो। भक्ति भाव के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा और वीडियो को एक प्यारा सा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। माँ भद्रकाली आप लोगों के ऊपर हमेशा कृपा बनाए रखेंगी और जिनके भी साथ माँ दुर्गा का हाथ होता है, माँ दुर्गा का सहारा होता है, उसका कोई भी बाल बाका नहीं कर सकता। इसलिए दोस्तों, आप लोगों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर जय माँ भद्रकाली लिखनी है। तथा अगर आप लोगों के जीवन में अगर आप जानना चाहते हो कि आखिर किस वजह से आपके जीवन में धन नहीं आ रहा है, क्या वजह है कि आप लोगों के पास धन तो आती है पर वह टिकता नहीं है, क्या आप लोगों के जीवन में धन संपत्ति को लेकर कोई जादू टोना कर रखा है या किसी की बुरी नज़र लग गई है या आपकी किस्मत ही खराब चल रही है, अगर आप इन सभी विषयों पर वीडियो चाहते हो तो आप हमारे चैनल पर जाकर वीडियो की लिस्ट पे जाकर आप देख सकते हो कि आप लोगों के जीवन में परेशानी का असली वजह क्या है। साथ ही आप और एक वीडियो को देख सकते हो जिसमें कि मैंने बताया है कि आप लोगों को कौन सी औरत है जो कि सबसे ज़्यादा आपको सच्चा प्यार करती है, और इसी के साथ आपको ये भी बताया है कि कौन सी ऐसी महिला है जिसके साथ अगर आपको साथ मिल जाए तो वह आप लोगों को करोड़पति बना देगी, रंक से राजा बना देगी। तो दोस्तों, उन सभी वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। और अगर आपका मन में किसी प्रकार का कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं अगली वीडियो में उस रिसर्च करके उस वीडियो के बारे में बताऊंगा, उस टॉपिक के बारे में। वीडियो बनाने में मेहनत लगती है, इसलिए आप लोगों से अनुरोध है कि वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइए, ताकि आपको हर छोटी से छोटी जानकारी भविष्य को लेकर सबसे पहले पता हो सके। मित्रों, इस वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूं आपसे और ज्ञानवर्धक नई वीडियो में। तब तक आप खुश रहिए, अपनों का और अपना ख्याल रखिए। जय मां विंध्यवासिनी।